नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का exam Guru tips and tricks में। तो गाइज आपके लिए very very important thirty questions reasoning के लेके आ गया हूं। पूरे के पूरे छठे हुए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सेशन। लेकिन उसके पहले एक इंफॉर्मेशन, Unacademy पर न्यू बैचेस लाए जा रहे हैं रेलवे एग्जाम्स 2021, 22 एंड 23 एस्पिरेंट्स के लिए। एवरी वीक में न्यू बैचेस आते हैं। टॉप एजुकेटर्स के द्वारा रेलवे की तैयारी कराई जाएगी। अगर मैं बात करूं, अगर आप प्लस Subscription लेंगे तो आपको ये सारे बेनिफिट्स मिल जाएंगे। देखिए, strong selection and batches for railway exams है, तैयारी यूपी पुलिस की भी है। तो अगर आप यूपी पुलिस या रेलवे प्रिपरेशन कर रहे हैं, करना चाहते हैं या कर रहे हैं, अगर आपको अच्छा गाइडेंस चाहिए तो इनके प्लेटफॉर्म को आप ज्वाइन कर सकते हो। ग्रुप डी के लिए भी बैचेस हैं। देखिए, जब भी आप इनका Subscription लेंगे, अगर आप हमारा कोड लगा देंगे गुरु टिप्स यहां पर रेफरल कोड में, तो आपको जो है इंस्टेंटली 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो जब भी आप कोई भी Subscription लें, हमारा कोड लगाना ना भूलें। आइए शुरू करते हैं आज का session, very very important session guys. पहला क्वेश्चन, तो पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है? प्रश्न कह रहा है, कक्षा में रश्म, रेशमी, रेशम, रशिम, रशिम, ओके, रशिम का रैंक क्या है? या रेशमी होना चाहिए था, व्हाटएवर, रैंक क्या है? कथन, कक्षा में 25 छात्र हैं। दूसरा क्या बोल रहा है? 8 छात्रों का अंक जो है रशीम से कम है। 8 छात्रों का अंक रशीम से कम है, इसका मतलब नीचे से ये नाइन्थ नंबर पर है और नाइन्थ नंबर है 25 टोटल छात्र है, तो मुझे पता चल जाएगा क्या रैंक है, हाँ कि ना। इसका मतलब दोनों कथन आवश्यक है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्या कह रहा है? मीरा सचिन की पत्नी है, सचिन की बहन शारदा है और वह अर्जुन की पत्नी है। अरुण शारदा का बेटा है, अरुण मीरा का भाई है, सोनाली अर्जुन की बेटी है, अरुण सोनाली का क्या है? क्वेश्चन समझ में आया? देखिए, मीरा जो है वो सचिन की पत्नी है, सचिन की पत्नी है तो सचिन हुआ पति, किसका पति? मीरा का। आगे देखते हैं, सचिन की बहन शारदा है, सचिन की बहन कौन है? शारदा है। कौन है ये? बहन है। और वह अर्जुन की पत्नी है, और वह कौन है? अर्जुन की, अर्जुन की पत्नी है, मतलब अर्जुन और शारदा पति पत्नी हो गए।
अरुण शारदा का बेटा है। अरुण कौन है? अरुण शारदा का बेटा है। और अर्जुन मीरा का भाई है। और ये अर्जुन और ये जो मीरा है ना, ये लोग भाई बहन है, ठीक है। सोनाली अर्जुन की बेटी है। सोनाली जो है वो अर्जुन की बेटी है। अर्जुन बोले या शारदा बोले बात तो बराबर, अर्जुन की बेटी है कौन? सोनाली। सोनाली बेटी है। तो अरुण सोनाली का क्या हुआ बता दो, तो ये कौन हुआ? भाई हुआ ना। कौन सा ऑप्शन? ए ऑप्शन, ठीक है। बड़े नेक्स्ट क्वेश्चन में आइए। चलिए देखिए, जैसे डी को सत्रह लिख रहे हैं तो एफ को क्या लिखोगे? देखो डी मतलब होता है प्लेस वैल्यू चार अल्फाबेट्स सीक्वेंस में, तो फोर का square plus one, that means sixteen plus one, यही सत्रह यहां लिखा गया। तो ई एफ छह नंबर, छह का स्क्वायर प्लस वन, तो thirty six plus one thirty seven, option number C आपका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट देखिए, कथन कह रहा है एबीसी इंस्टीट्यूट सुनिश्चित सफलता के लिए उत्कृष्ट शिक्षकों शिक्षकों द्वारा उत्कृष्ट शिक्षण का वादा करता है, ठीक है। निष्कर्ष देखते हैं, उसका यह वादा दूसरे इंस्टीट्यूट क्लास को डाउनग्रेड यानी दुष्प्रभाव करता है। नहीं, ये तो नहीं निकाला जा सकता निष्कर्ष। सेकंड, अब तक कोई भी अभ्यर्थी असफल नहीं है, ऐसा भी इस स्टेटमेंट से निष्कर्ष नहीं निकलता, कथन से नहीं निकलता। इसका मतलब ना तो एक ना ही दो पालन करता। ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। आइए नेक्स्ट देखते हैं, श्रृंखला में आने वाले अगले दो अक्षर कौन से हैं? देखिए ए बी बी सी छूट गया, डी ई ई ई मतलब यहां दो बार, यहां तीन बार, तो यहां पर आई आई आई, यहां चार बार, मतलब यहां तो एक आई आएगा, तो ये जे जे वाला कट। आगे देखते हैं, देखिए डी ई ई के बाद एफ जी, ठीक है, मतलब जब रिपीट हो रहा है, रिपीट के बाद यहां एक का गैप, यहां दो का गैप, तो यहां पर आई के बाद तीन का गैप, आई जे के एल, तीन का गैप, तो यहां आने वाला एल के बाद एम, तो आई एंड एम कौन सा ऑप्शन है? Option number C. Next question, कथन कह रहा है मोबाइल फोन की बिक्री में हाल ही में दिनों में, हाल ही के दिनों में कई गुना वृद्धि हुई है। कथन ठीक है, बिल्कुल सही बात है। कारण बोल रहा है, देखते हैं, ई कॉमर्स के प्रति जुनून ने मोबाइल फोन, मोबाइल की बिक्री को बढ़ाने की मदद की। जी नहीं दोस्तों, ये कारण थोड़ी है। कारण क्या है कि कॉल रेट कम हुए हैं, ना के बराबर ही हो गए हैं, है ना। फ्री कॉल जियो तो भैया, है ना, सारे ही फ्री में। इसके बाद फिर इंटरनेट का जो कॉस्ट है वो कम हो गया है, है ना। उसके बाद यूपीआई वगैरह जो है आजकल ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ज़्यादा हो गए, इसलिए मोबाइल फ़ोन की बिक्री बढ़ गई है, ना कि ई कॉमर्स के प्रति जुनून ने बढ़ाया है ना। इसका मतलब जो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए तो सत्य भाई, लेकिन आर ही गलत है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित श्रृंखला में अगली संख्या क्या होगी? जीरो सात छब्बीस सिक्सटी थ्री, उसके बाद क्या वन ट्वेंटी फोर। ओके, तो यहां जरा देखो, जीरो को मैं लिख सकता हूं एक का क्यूब माइनस वन, वन का cube one, one minus one zero. Similarly seven को मैं लिख सकता हूं दो का क्यूब माइनस वन, दो का क्यूब आठ माइनस वन एक सात, यहां पर तीन का क्यूब माइनस वन, सत्ताईस माइनस एक छब्बीस, चार का cube minus one, sixty four minus one तिरसठ, और यहाँ पांच का क्यूब माइनस वन, एक सौ पच्चीस माइनस एक, एक सौ चौबीस, तो यहाँ क्या आ जाएगा छह का cube minus one, that means दो सौ सोलह माइनस वन मतलब दो सौ पंद्रह। ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कथन कह रहा है बेहतर स्वास्थ्य सुविधाओं के बावजूद शहरी भारत ग्रामीण भारत की तुलना में अधिक बीमार है। ठीक है, कौन अधिक बीमार है? शहरी भारत ग्रामीण भारत के तुलना में अधिक बीमार है। कारण, शहरी जीवन को प्रदूषण के बढ़े बढ़े हुए स्तर, अस्वास्थ्यक तरीके का कचरा फेंके जाना और फास्ट फूड संस्कृति जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। जी हाँ दोस्तों, इसी के कारण क्या है, बेहतर जो है सुविधा के बावजूद शहरी भारत ग्रामीण भारत की तुलना में अधिक बीमार है। मतलब ए भी सही है और आर भी सही कारण है, मतलब ए और आर दोनों सत्य है और आर ए का सही कारण है। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, वाई एक गृहिणी है और उसका पति इंस्पेक्टर है। उनके बेटे जे एक शिक्षक है और के एक बैंकर है, जिनकी शादी क्रमशः एक नर्स और एक शिक्षक से हुई है। जे का विवाहित बेटा, जे का विवाहित बेटा पी एक इंस्पेक्टर है जिसके दो बेटे हैं। के का, के की विवाहित बेटी क्यू एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है जिसके दो बेटे हैं। ये सभी एक संयुक्त परिवार में रहते हैं। आइए बना दिया जाए फैमिली चार्ट को। वाई एक गृहिणी है, क्या है? एक गृहिणी, हाउसवाइफ है, ठीक है, और उसका पति एक इंस्पेक्टर है। उसका पति एक क्या है गाइस? इंस्पेक्टर है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। उनका बेटे जे, उनके बेटे जे एक शिक्षक और के एक बैंकर है। इनके दो बेटे हैं, एक जे बेटा है और एक के बेटा है। जे क्या है? एक शिक्षक है, एक क्या है? एक शिक्षक है। और के कौन है? एक बैंकर है। के कौन है? एक बैंकर है, जिनकी शादी क्रमशः एक नर्स और एक शिक्षक से हुई है। तो जे की शादी एक नर्स से हुई है, एक नर्स से हुई है, और के की शादी एक शिक्षिका से हुई है, एक शिक्षिका से हुई है। आगे देखते हैं।
जे का विवाहित बेटा पी एक इंस्पेक्टर है। जे का एक विवाहित बेटा पी है जो इसकी वाइफ होगी, वो क्या है, एक इंस्पेक्टर है। क्या है, इंस्पेक्टर है, जिसके दो बेटे हैं, जिसके दो बेटे हैं, एक और ये दो। ठीक है, आगे देखते हैं। के की विवाहित बेटी क्यू एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। के की विवाहित बेटी क्यू, विवाहित बेटी है क्यू, तो भाई वाइफ होगी किसी की, है ना, और क्यू कौन है, एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, जिसके दो बेटे हैं। इसके भी भाई कितने बेटे हैं, दो बेटे हैं। ठीक है, ये सभी एक संयुक्त परिवार में रहते। ये हमारी बन गई फैमिली चार्ट। पुरुष और महिलाओं का अनुपात, सबसे पहले पुरुष देखते हैं, स्क्वायर वाले, एक दो तीन फिर चार पांच छह सात आठ नौ, पुरुष हो गए नौ, नौ वाला एक ही ऑप्शन। महिला देख लेते हैं, एक दो तीन चार पांच, पांच महिला है। नाइन टू फाइव किसी ऑप्शन में है क्या? सी हमारा सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, क्यू की दादी, क्यू, क्यू की दादी का डैश है, क्यू की दादी कौन है, है ना, क्यू की दादी कौन है। देखो क्यू ये रहा आपका, क्यू की दादी मतलब क्यू के ये पापा हो गए, के क्यू की माँ कौन हो गई, गृहिणी, मतलब क्यू की दादी ये कौन हो गई, गृहिणी हो गई। तो क्यू की दादी कौन है, गृहिणी। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर हो गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्या बोल रहा है, दी गई जानकारियों के आधार पर बताएं कि उनमें से कौन सा एक विवाहित जोड़ा है। शिक्षक और शिक्षिका, शिक्षिका और शिक्षक, देखो शिक्षिका और बैंकर है भाई, नहीं ये तो नहीं होगा। नर्स और शिक्षक, नर्स और शिक्षक, देखो ना ये वाला नर्स और शिक्षक, जी हाँ नर्स और शिक्षक तो एक विवाहित जोड़े, कपल है, तो नर्स एंड शिक्षक, ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर। नेक्स्ट क्या बोल रहा है, कथन कह रहा है डॉक्टर को दूर रखने का एकमात्र तरीका पौष्टिक खाद्य पदार्थों का सेवन है। निष्कर्ष पहला बोल रहा है शीघ्र ही डॉक्टर बेकार हो जाएगा। नहीं भैया, डॉक्टर के रोजगार का एक मुख्य स्रोत जंक फूड है। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। इसका मतलब ना ही एक और ना ही दो पालन करता, ऑप्शन नंबर बी है ना, उल्टा सीधा निष्कर्ष दे दिया गया है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तेरह नंबर क्या बोल रहा है, एक दिन गणेश अपने घर से बाहर निकला और दक्षिण की ओर दस किलोमीटर साइकिल से गया, फिर दाहिने मुड़ा और पांच किलोमीटर गया, पुनः दाहिने मुड़ा और दस किलोमीटर गया और अंतः अंतः बाएं मुड़ा और दस किलोमीटर साइकिल से गया। वहां से सीधे रास्ते पर चलते हुए घर जाने के लिए उसे कितने किलोमीटर साइकिल चलानी होगी। चलो गणेश यहां पर है। एक दिन गणेश अपने घर से निकला और दक्षिण की ओर दस किलोमीटर साइकिल से गया, दक्षिण की ओर दस किलोमीटर साइकिल से गया।
फिर दाहिने मुड़ा, राइट मुड़ा, और राइट मुड़कर पांच किलोमीटर गया, पांच किलोमीटर गया। फिर पुनः दाहिने मुड़ा दस किलोमीटर, मतलब उसी लाइन पर आ गया, उसी लाइन पर आ गया ना, दस किलोमीटर। ठीक है, आगे देखते हैं। फिर वहां से सीधे रास्ते नहीं, फिर और अंतः बाएं मुड़ा और दस किलोमीटर, बाएं मुड़ा, लेफ्ट मुड़ा, फिर यहां से दस किलोमीटर और गया, मतलब वो फाइनली यहां है, इनिशियल यहां था। बोल रहा है वहां से सीधे रास्ते पर चलते हुए घर जाने के लिए उसे कितने किलोमीटर रास्ता चलना होगा। देखो यहां से लेके यहां तक, यहां से यहां तक दस है और यहां से यहां तक पांच है, मतलब टोटल फिफ्टीन किलोमीटर उसे साइकिल चलाना होगा। ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ओके, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। क्या बोल रहा है, सभी ताले पुस्तकें हैं, सभी ताले पुस्तकें हैं, पुस्तक है और कोई पुस्तक रंगीन नहीं है। देखिए सभी ताले जो है, सभी ताले कौन है, पुस्तकें हैं, और कोई भी पुस्तक क्या नहीं है, रंगीन नहीं है, और कोई भी पुस्तक रंगीन नहीं है। रंगीन बाहर आ गया। आइए निष्कर्ष देखते हैं। कुछ ताले रंगीन हैं, क्या कुछ ताले रंगीन हो सकते हैं जब कोई भी पुस्तक ही रंगीन नहीं है और सारे पुस्तक, सारे ताले पुस्तक हैं? नहीं हो सकता। कुछ ताले रंगीन हैं क्या? नहीं हो सकते। कोई ताला रंगीन नहीं है, जी हाँ ये बिल्कुल सही है। इसका मतलब केवल निष्कर्ष दो पालन करेगा। ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है दिनेश के कितने भाई हैं। क्वेश्चन पूछ रहा है दिनेश के कितने भाई है। कथन पहला बोल रहा है दिनेश की मां के तीन बच्चे हैं, ठीक है, तीन बच्चे हैं, मतलब दिनेश के कितने, दो सिबलिंग्स हुए। सेकंड क्या बोल रहा है, दिनेश की दो बहनें हैं। दिनेश की अगर दो बहनें हैं, तीन बच्चे, तो दिनेश एकमात्र लड़का, इसका मतलब कितने भाई है, कोई भाई नहीं। इसका उत्तर देने के लिए मुझे दोनों कथनों की आवश्यकता पड़ेगी, इसका मतलब दोनों कथन आवश्यक है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक परिवार में छह सदस्य हैं, P Q R S T और यू. क्यू आर का बेटा है लेकिन आर क्यू की मां नहीं है, तो कौन हो जाएगा, पिता हो जाएगा। पी और आर एक विवाहित युगल है, अगर आर एक पिता हो जाएगा तो पी उसकी मां, उसकी वाइफ हो जाएगी, तो पी और आर, ठीक है। टी आर का भाई है, एस पी की बेटी है, ठीक है, एस पी की बेटी है और यू क्यू की बहन है, तो पी का बेटा कौन है, आइए बनाते हैं इसको। तो क्यू जो है वो आर का बेटा है लेकिन आर क्यू की मां नहीं है, तो कौन हो जाएगा, पिता हो जाएगा। और क्या बोल रहा है, पी और आर एक विवाहित युगल है, तो पी इसकी मां हो जाएगी, ये हस्बैंड वाइफ हो गए। टी आर का भाई है, टी जो है वो आर का एक भाई है, ठीक है। एस पी की बेटी है, एस जो है पी की बेटी है, ओके। अच्छा यहाँ बेटा था ना, यहाँ छूट गया, हम्म बेटा है।
तो देखो ये लोग तो भाई भाई बहन ही हो रहे हैं ना। ओके आगे देखते हैं। यू यू जो है क्यू की बहन है, क्यू की बहन कौन हुई? यू हुई। तो पी का, पी का बेटा कौन हुआ? जल्दी से बता दो, पी का बेटा कौन हुआ? क्यू हुआ ना। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्या बोल रहा है? परिवार में पुरुष और महिलाओं का अनुपात, पुरुष और महिला, male and female, number of male one two three, कितने हो गए? थ्री। फीमेल, फीमेल छह लोगों का तो परिवार ही है और सबको हमको जेंडर पता है, तो इसका मतलब थ्री टू थ्री मतलब वन टू वन आपका सही उत्तर होगा। One to one, option number D is your correct answer. Next क्या बोल रहा है कि यू के कितने भाई हैं? यू के कितने भाई है? देखो यू के कितने भाई है? सिर्फ एक ही भाई है। कौन? कौन? यू का एक ही भाई कौन है? क्यू है, है ना। एस तो बहन हो गई, तो सिर्फ एक ही भाई है। कौन? यू का कितने भाई है? एक ही है, क्यू। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कथन बोल रहा है सभी महिलाएं विवाहित हैं। एक मिनट रुकिएगा, हम्म, ठीक है, हाँ क्या बोल रहा है? सभी महिलाएं विवाहित हैं और कुछ महिलाएं शिक्षित हैं। सभी महिलाएं जो हैं वो क्या है? विवाहित हैं और कुछ महिलाएं शिक्षित हैं, और कुछ महिलाएं शिक्षित हैं, तो दो केसेस बन सकते हैं। एक पहला इस तरीके से शिक्षित वाला और दूसरा यहां से मैं ले सकता हूं शिक्षित वाला। ठीक है, आइए निष्कर्ष देखते हैं। कुछ विवाहित शिक्षित है, कुछ विवाहित ये वाला सेक्शन शिक्षित है, बिल्कुल सही। कुछ शिक्षित विवाहित और कुछ शिक्षित ये वाला सेक्शन की बात, मतलब एक और दो दोनों पालन कर रहे हैं, मतलब ऑप्शन नंबर आपका ए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित के बीच समानता ढूंढें। जुलाई कितने दिनों का? इकतीस, अक्टूबर इकतीस, जनवरी इकतीस, लेकिन जून तीस। देखिए इनमें अपने बाद आने वाले महीने की तुलना में अधिक दिन, दिन है, दिन है नहीं भैया ऐसा कुछ नहीं है, और ये गलत है। इनमें सबसे पहले आने वाले महीने में ठीक है, इनमें से एक नहीं, इनके बीच में भाई कोई स्पष्ट समानता नहीं दिख रही है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संख्या का वह संयोजन चुने जिसके अनुसार अक्षरों के व्यवस्थित करने पर एक सार्थक अंग्रेजी शब्द बनाया जा सकता है। देखो जरा ध्यान से देखो, जरा ध्यान से देखो, इसको देखते हुए आप क्या बना सकते हो? क्या? ब्यूटी, क्या? ब्यूटी, सुंदरता। सो बी फॉर पांच, E for, A for, U for, T for, Y for. क्या हमारे पास ऑप्शन है पांच तीन छह एक दो चार? जी बिल्कुल, ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आइए जरा नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
बाईस नंबर क्या बोल रहा है? कोई अब अभिभावकों ने, कई अब अभिभावकों ने स्कूल एक्स के प्रशासन विभाग से निवेदन किया है कि वे स्कूल में टाई पहनने के नियम को समाप्त कर दें। पहला क्या बोल रहा है? स्कूल ने छात्रों के यूनिफॉर्म के हिस्से के रूप में विभिन्न अकादमिक स्कोर के लिए अलग-अलग रंग के टाई निहित की है। इस प्रकार स्कूल के कम स्कोर करने वाले बच्चे भेदभाव महसूस करते हैं। जी बिल्कुल, अगर ये एक रीजन है तो बिल्कुल उन्होंने सही किया कि टाई पहनने के नियम को समाप्त कर देना चाहिए। दूसरा क्या बोल रहा है? स्कूल के स्पोर्ट्स यूनिफॉर्म में टाई की वैसे ही जरूरत नहीं है, वैसे भी जरूरत नहीं है, इसके केवल बुधवार को पहना जाता है। नहीं, ये बिल्कुल सही नहीं है, ये रीजनेबल रीजन नहीं है, लेकिन जो पहला वाला है ये बिल्कुल सही है। भेदभाव नहीं होना चाहिए। यूनिफॉर्म इसलिए होता है कि किसी में भेदभाव ना हो, चाहे गरीब हो, चाहे अमीर हो, चाहे पढ़ने में अच्छा हो, चाहे पढ़ने में कमजोर हो, किसी के बीच में स्कूल में भेदभाव नहीं होना चाहिए। इसलिए एक यूनिफॉर्मिटी मेंटेन करने के लिए यूनिफॉर्म होता है। इसका मतलब क्या हो जाएगा? आ, कथन एक जो है तर्क को मजबूत बनाता है और कथन दो एक तटस्थ कथन है। ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अरुण का मुंह उत्तर पश्चिम दिशा में है, वह पहले घड़ी की सुई के दिशा में यानी आ, क्या दक्षिणावर्त 90 डिग्री घूमता है और फिर घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में यानी वामावर्त में 180 डिग्री घूमता है। पुनः एक बार वह घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में 90 डिग्री घूमता है। अब उसका मुंह किस दिशा में है? अरुण यहां था, उसका मुंह कहां था? उत्तर पश्चिम की ओर, उत्तर पश्चिम इस डायरेक्शन में था। पहले घड़ी की सुई की दिशा में वह 90 डिग्री घूमा, तो 90 डिग्री घूम के इधर आ जाएगा वो, ठीक है, ये 90 डिग्री बन गया। अब वो बोल रहा है फिर वो अपनी घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में 180 डिग्री, 180 मतलब यहां से घूम के वो इधर आ जाएगा इस तरफ। फिर पुनः एक बार घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में 90 है, मतलब एक बार फिर से यहां से यहां आ जाएगा 90 डिग्री, है ना। ओके, तो अब इसका फाइनल पोजीशन डायरेक्शन इस तरफ है। अब वो किस तरफ मुंह करके खड़ा है? दक्षिण पूर्व। ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, दक्षिण पूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से किस सक्रिय का परिणाम क्या है? 26 होगा। ऑप्शन नंबर सी को जरा ध्यान से देखो, 18 इंटू सोलह बटे बारह माइनस ग्यारह प्लस तीन मतलब कितना हो जाएगा? प्लस दो। जरा देखो, चार से तीन बार, चार से चार बार, ये गया छह बार, चार छक्के चौबीस, प्लस दो कितना होता है? छब्बीस। We got our answer option number C. ठीक, नेक्स्ट देखा जाए, विनय दक्षिण में चलना शुरू करता है। 21 किलोमीटर बाद वह अपने दाहिने ओर मुड़ता है और 20 किलोमीटर सीधे चलता है। अब वह अपनी शुरुआत बिंदु से कितने दूर है? विनय दक्षिण की ओर चलना शुरू करता है। 21 किलोमीटर चलने के बाद वह अपनी दाहिने ओर मुड़ता है और 20 किलोमीटर सीधे चलता है। वह अपनी शुरुआत बिंदु से कितने दूरी पर है? देखते ही साथ पता होना चाहिए, 20, 21 और 29। नहीं पता तो कोई बात नहीं। 21 का स्क्वायर कितना? 441, 20 का स्क्वायर 400, that means this is 841, 841 under root कितना होता है? 29। ऑप्शन नंबर आपका बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, सही विकल्प को चुने और जो श्रृंखला में पैटर्न है उसको देखिए। देखिए 4 9 19, नेक्स्ट देखो 4 का जो है four into two plus one, तो आठ प्लस एक नौ, नौ दुगुनी अठारह प्लस एक उन्नीस, तो इधर ही nineteen multiply by two that means अड़तीस प्लस एक दैट मीन्स थर्टी नाइन है ना। और देखो थर्टी नाइन इंटू टू मतलब कितना हो जाएगा सेवेंटी एट प्लस वन आपका सेवेंटी नाइन आ जाएगा, जो कि है इधर पर। इसका मतलब यहां पर क्या आ जाएगा थर्टी नाइन। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मोइज ने एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए कहा, वह व्यक्ति मेरी मां की इकलौती बहू के बेटे के नाना का इकलौता बेटा है। यदि मोइज की एक बहन को छोड़कर अन्य कोई सहोदर भाई या बहन ना हो, सहोदर भाई मतलब गोद लिया हुआ भाई या बहन ना हो, तो वह व्यक्ति मोहित से किस प्रकार संबंधित है। देखिए मोहित ने एक तस्वीर की ओर इशारा करते हुए कहा, वह व्यक्ति मेरी मां, मेरी मां मतलब किसकी मां, मोहित की मां, मेरी मां की इकलौती बहू मतलब इकलौती बहू मतलब मैं उनका लड़का और उसकी मेरी वाइफ उनकी कौन बहू, इकलौती बहू के बेटे, के बेटे के नाना मतलब उसकी मां के पिता के नाना का इकलौता बेटा है, मतलब मोइज की वाइफ की भाई है, ठीक है, बेटा है। यदि मोइज की एक बहन की एक बहन को छोड़कर अन्य कोई सहदार भाई या बहन नहीं है तो वह व्यक्ति मोइज से किस प्रकार संबंधित है बता दो, तो किस प्रकार, बहनोई ऑब्लिक साला। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। कथन कह रहा है कुछ लाल काले हैं और सभी काले सफेद हैं। कुछ लाल, कुछ लाल क्या है, काले हैं, और सभी काले क्या हैं, सभी काले सफेद हैं। ठीक है, निष्कर्ष पहला बोल रहा है कुछ सफेद काले हैं, कुछ सफेद काले हैं। जी हाँ, ये वाला सेक्शन कुछ सफेद काले हैं, बिल्कुल सही। दूसरा, सभी काले लाल हैं, सभी काले लाल थोड़ी है, कुछ काले लाल है, ये वाला सेक्शन ये गलत। सभी सफेद काले थोड़ी हैं, कुछ सफेद ही काले हैं ना, ये भी कट। कुछ सफेद लाल है, जी हाँ ये वाला पोर्शन जो सफेद का है वो लाल है, मतलब एक और चार ही निष्कर्ष पालन करेगा, मतलब निष्कर्ष एक और चार पालन करते हैं। ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अगर मैं गेस्ट को लिख सकता हूं नौ उन्नीस सात सत्रह बारह, तो हाउस को किस प्रकार कोड किया जाएगा? Okay, G U E S T guest को नौ उन्नीस सात सत्रह बाईस, तो हाउस को देखो जी अगर देखूं तो सेवन यू वी इक्कीस, ये हो गया पांच, एस टी उन्नीस और टी ट्वेंटी। पहले क्या हुआ, पहले प्लस टू हुआ, फिर माइनस टू हुआ, फिर प्लस टू, फिर माइनस टू, मतलब पहले प्लस दो फिर माइनस दो। इसका मतलब हाउस को मैं क्या लिख सकता हूं कि पहले प्लस दो, तो जी जी एच मतलब आठ नंबर तो दस, फिर पंद्रह तो ये हो गया तेरह, फिर यू इक्कीस तो ये हो गया कितना तेईस, दस तेरह तेईस। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर हो गया। आज का अंतिम प्रश्न देखते हैं। कथन कहता है नियमित रूप से व्यायाम करने वाले लोग स्वास्थ्य के प्रति जागरूक होते हैं। मीना अपनी आ, क्या बोल रहे हैं, मीना अपनी व्यस्त दिनचर्या के बावजूद रोज व्यायाम करती है। इसका मतलब मीना स्वास्थ्य के प्रति जागरूक है, तभी वो प्रतिदिन रोज जो है व्यायाम करती है अपनी दिनचर्या, व्यस्त दिनचर्या के बावजूद। बिल्कुल सही। मीना के परिवार में के बचपन, मीना के परिवार के बचपन में ही उनके, उसके दिमाग में, यहाँ होगा मीना के परिवार ने बचपन में ही उनके परिवार, उनके दिमाग में व्यायाम की महत्वता को भर रखा है। भैया ये निष्कर्ष तो नहीं निकलता है इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट से। इसका मतलब केवल, केवल जो निष्कर्ष प्रथम है वो पालन करता है। ऑप्शन नंबर ए आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो गाइज ये थे आपके very very important thirty question. I hope आपने सेशन को एंजॉय किया होगा। अगर आपने किया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं रोजाना, क्योंकि आपके लिए इसी तरह रीजनिंग और इसी तरीके से थोड़ी देर बाद मैथ्स का सेशन है तो डेली लेके आ रहा हूं। गाइस ठीक है, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and have a nice day.